दिवाली के मौके पर आप किस तरह से पीपीएफ अकाउंट के जरिए से एक करोड़ रुपए का फंड इकट्ठा कर सकते हैं, आज की इस वीडियो में हम इसी टॉपिक पर बात करेंगे। पीपीएफ यानी कि सार्वजनिक भविष्य निधि खाता, ये एक अनोखी बचत योजना है जिसमें इन्वेस्टमेंट करने पर जहां आपके पैसों की सिक्योरिटी की गारंटी गवर्नमेंट देती है, वहीं इनकम टैक्स में बचत का बेनिफिट भी मिलता है। पीपीएफ अकाउंट को खोलने से क्या बेनिफिट होते हैं, आइए जानते हैं। पीपीएफ अकाउंट को सेविंग बैंक में या फिर पोस्ट ऑफिस में खोला जा सकता है। इसमें एटीसी के तहत जमा किए गए पैसों पर इनकम टैक्स से छूट भी मिलती है। पीपीएफ से मिलने वाला पूरा ब्याज आयकर से मुक्त होता है, यानी कि टैक्स फ्री होता है। पीपीएफ अकाउंट को मिनिमम 15 इयर्स के लिए खोला जा सकता है और इसके बाद इसे 5-5 साल के लिए रिन्यू भी किया जा सकता है। इंटरेस्ट रेट की बात करें तो इस वक्त पीपीएफ अकाउंट पर 7.1 फीसदी ब्याज दिया जाता है और इसमें इंटरेस्ट को हर तीन महीने में काउंट किया जाता है। बैंक से पोस्ट ऑफिस या फिर पोस्ट ऑफिस से बैंक में इजीली ट्रांसफर भी किया जा सकता है। पीपीएफ में हर साल अधिकतम 1.5 लाख रुपीस तक जमा किया जा सकता है और इतना ही नहीं, इसमें एक बार में या एक से ज़्यादा बार में भी पैसे जमा किए जा सकते हैं। तो इसका जो मिनिमम अकाउंट खुलता है वो 15 इयर्स के लिए खुलता है और हर साल अगर आप डेढ़ लाख रुपया इसमें जमा करते हैं तो ये 15 सालों में चालीस लाख अड़सठ हज़ार रुपये का फंड तैयार कर देगा, जो कि पूरी तरह से टैक्स फ्री होगा। अगर आप इस अमाउंट को पीएफ खाते से ना निकालें और पाँच साल के लिए इसे बढ़ा दें और ऐसे में अगर आप अगले पाँच सालों के लिए भी डेढ़ लाख रुपए जमा करते रहते हैं तो आपका फंड छियासठ लाख अड़सठ हजार रुपए का बन जाएगा। यहाँ पर आपके द्वारा जमा किया गया पैसा तीस लाख रुपए होगा और ब्याज में मिला पैसा छत्तीस लाख अट्ठावन हजार रुपए होगा, जो कि पूरी तरह से टैक्स फ्री होगा। अब अगर इसी फंड को एक करोड़ रुपए बनाना है तो आपको अपना पीपीएफ खाते को पाँच साल के लिए और बढ़ाना होगा, यानी कि बीस साल के बाद आपको इसे पाँच साल के लिए और बढ़ाना होगा और ऐसा करने पर हर साल आपको डेढ़ लाख रुपए इसमें जमा करने होंगे। इस तरह से 25 साल में पीपीएफ में कुल मिलाकर तैयार हो जाएगा एक करोड़ तीन हजार रुपए। और यहाँ पर आपने सिर्फ जो पैसा जमा किया है वो है सैंतीस लाख पचास हजार रुपए और इस जमा अमाउंट पर आपको जो ब्याज मिला है वो पैंसठ लाख अट्ठावन हजार रुपए है। इस तरह से 25 साल में टैक्स फ्री एक करोड़ रुपए का फंड आप जुटा सकते हैं पीपीएफ अकाउंट के द्वारा। तो अगर आपका अभी पीपीएफ अकाउंट नहीं है तो आप इसे किसी भी बैंक में या फिर पोस्ट ऑफिस में खुलवा सकते हैं। वीडियो इन्फॉर्मेटिव है तो आप इसे लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा।